Hello everyone, welcome back to today's special. कैसे हो आप सब? मज़े में हो ना? मैं भी मज़े में हूँ। तो आज मैं आपको बनाने सिखाऊंगी potato roll samosa. अब घर में आलू के samosa बनाना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन जब बहुत सारे लोग आते आ जाते हैं तो samosa बनाना थोड़ा मुश्किल टास्क हो जाता है। तो आज मैं इस रेसिपी को बताती हूँ, इसमें बिल्कुल समोसे वाला टेस्ट आएगा। तो सबसे पहले लेंगे हम एक कप मैदा। इस मैदा को हम छान लेंगे। मैदा को छानना ज़रूरी है, जिससे हमारे समोसे एकदम क्रिस्पी करारे बनेंगे। फिर डालेंगे हम इसमें नमक स्वाद के अनुसार। फिर डालेंगे हम इसमें अजवाइन। अजवाइन को ऐसे हाथों से रब करके डालेंगे, जिससे टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है और अजवाइन हमारे हमारे पाचन में भी हेल्प करती है। फिर इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर इसमें हम डालेंगे तेल। आप चाहो तो घी डाल सकते हैं, पर घी से थोड़े से नरम ज़्यादा बनते हैं और अगर तेल ज़्यादा डाल दोगे तो ये कड़क ज़्यादा बनेंगे, इसलिए हम थोड़ा सा ही तेल डालेंगे और रगड़ रगड़ कर तेल से अच्छे से मिला लेंगे, जिससे तलते टाइम मैदा का जो डो लगाया ना अच्छे से सिक जाए। ये देखो बनना स्टार्ट हो गया ये अच्छे से। इस स्टेज पे हम पानी से डो लगाना स्टार्ट करेंगे। कम पानी डालेंगे जिससे समोसे एकदम खस्ता बनेंगे। अगर ज़्यादा पानी डाल देते हैं तो समोसे थोड़े से नरम बनेंगे गाइस, इसलिए हम हल्का सा कम पानी डालेंगे। कम पानी डालेंगे और कम पानी में ही हम डो लगा लेंगे अच्छे से। ये देखिए डो लगभग हमारा लग चुका है। इसको हम अच्छे से रेस्ट होने देंगे। ये देखिए इस तरह का डो लगाया मैंने। रेस्ट फॉर टेन मिनट्स। इसको हम अच्छे से प्लेट से ढक के रख देंगे। तब तक हम आलू की स्टफिंग बना लेते हैं। तो सबसे पहले लेंगे हम तीन से चार बॉयल potato. इसको हम बारीक वाली बारीक वाले ग्रेटर से अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। मैश करके नहीं डालेंगे हाथों से, क्योंकि फिर एक आध जो आलू रह जाएगा तो वो तो उससे अच्छे से समोसे रोल नहीं हो पाएंगे, इसलिए हम ऐसे ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट करके ही डालेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें गाइस। अगर आपको यहाँ तक मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अच्छे से potato को ग्रेट कर लेंगे। फिर डालेंगे हम बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो आप हरी मिर्ची को आप स्किप कर सकते हो। फिर डालेंगे बारीक कटा हुआ ताज़ा हरा धनिया। फिर डालेंगे हम इसमें चाट मसाला टेस्ट के अकॉर्डिंग। फिर डालेंगे हम इसमें गरम मसाला टेस्ट के अकॉर्डिंग। फिर डालेंगे हम इसमें रेड चिली पाउडर टेस्ट के अकॉर्डिंग, जितना तीखा आप खाते हो। फिर डालेंगे हम इसमें आमचूर पाउडर यानी कि खटियाई। फिर डालेंगे हम इसमें धनिया पाउडर। फिर डालेंगे हम नमक स्वाद के अनुसार। नमक शमक नमक शमक डाल देते हैं। फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारे इंग्रेडिएंट्स को। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे कॉर्नफ्लोर पाउडर दो टेबल स्पून। कॉर्नफ्लोर पाउडर हम क्यों डाल रहे हैं वो मैं आगे वाले स्टेप में बताऊंगी आपको, तो इसलिए अभी ये वाला प्रोसेस हम कंप्लीट कर लेते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये आलू का मसाला हमारा बनके तैयार हो चुका है। चलो अब आगे का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। हमारा डो भी सेट हो चुका है अच्छे से। इसकी हम लोइयाँ बना लेंगे। थोड़ा सा और सेट कर लेती हूँ उसके बाद। जितना ज़्यादा ऐसे करेंगे ना, गूँथेंगे, उतना ज़्यादा अच्छे समोसे बनेंगे। अब इसकी लोइयाँ तोड़ लेते हैं या फिर पेड़े, जो भी आप बोलते हो, ऐसे बड़े बड़े पेड़े तोड़ लेंगे। बहुत ही आसान तरीके से बन जाते हैं गाइस घर में और सबको काफ़ी मज़ा आता है इसको। आप इसको चाय के साथ सर्व कर सकते हैं, सॉस या चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये देखो मैंने लोइयाँ बना के तैयार कर ली हैं और एक एक करके हम बेलना स्टार्ट करेंगे। जितना पतला हो पाएगा उतना पतला ही हम बेलेंगे इसको। जल्दी से बेल देती हूँ इसको। जैसे जैसे हम उठाते जाएंगे ना तो मैदा क्या है सिकुड़ जाती है, तो इसलिए हम ऐसे उठा उठा के अच्छे से बेलते जाएंगे। अच्छे से बेल लेते हैं इसको पतला सा। ये मैंने देखो इतना बड़ा बेल लिया है। इसको उठाऊंगी मैं, थोड़ा सा छोटा हो जाएगा ये, हल्का सा छोटा हो जाता है। और फिर इसमें बीच में रखेंगे एक कटोरी। कटोरी से हमें कट नहीं करना है, बस कटोरी को हम रखेंगे बस। और फिर इसकी साइड में हम आलू का मसाला जो बनाया था ना हमने, वो रखते जाएंगे ऐसे। इसके आलू के मसाले की हम एकदम पतली लेयर इस पर पूरे कटोरी के आसपास ऐसे स्प्रेड कर देंगे अच्छे से, या फिर बटर नाइफ की हेल्प से भी आप कर सकते हो। ये मैंने अच्छे से आलू स्प्रेड कर दिए हैं। अब इस कटोरी को हम हटा देंगे। ये कटोरी मैंने हटा दी। अब इसको हम नाइफ की हेल्प से कट करेंगे एट पार्ट्स में, अच्छे से कट कर लेंगे। देखो चार हो गए। अब हम ऐसे क्रॉस में और कर लेते हैं तो आठ पीसेस हो जाएंगे अच्छे से। इसको कट करने के बाद हम बीच में जिस जगह पे हमने कटोरी रखी थी उस जगह पे हम ऐसे पानी लगा देंगे, जिसे चिपकाने में आसानी होगी samosa को। और ऐसे उठाते जाएंगे पीछे की साइड से, हल्का सा चौड़ा करेंगे पीछे से और फिर ऐसे फोल्ड करते जाएंगे। इस तरह से फिंगर की हेल्प से रोल कर देंगे इसको। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है ना, पास्ता से जैसा samosa. ऐसे ही सारे समोसों को हम रोल कर लेंगे एकदम पास्ता के स्टाइल में। ये देखिए पानी हमने इसलिए लगाया है क्योंकि एंड जो पार्ट होता है ना वो अच्छे से चिपक जाए। फिर ऐसे ही मैंने एक और बेल लिया था, इसको भी हम ऐसे ही आलू का मसाला लगाएंगे अच्छे से, बटर नाइफ की हेल्प से अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे पूरे आलू के मसाले को। अच्छे से पतली लेयर लगाएंगे जिससे अच्छे से फोल्ड हो जाएगा और क्रंची भी बनेगा।
ये कटोरी उठा देते हैं। अब इसको हम पानी लगा देते हैं। आप आप काटने से पहले भी लगा सकते हो पानी और काटने के बाद भी लगा सकते हो। अब हम इसको कट कर लेंगे इस तरह से, एट पीसेस में ही कट करेंगे इसको भी अच्छे से। देखो इस तरह से मैंने एट पीसेस कट कर दिए। इसको भी हम ऐसे ही रोल कर जाएंगे, हल्का सा उठा के पीछे से ऐसे चौड़ा करके और इसे फोल्ड कर देंगे एकदम परफेक्ट। और पानी लगाना बिल्कुल बहुत ज़रूरी है, अगर आप पानी नहीं लगाओगे तो ये फ्राई करते समय खुल जाएंगे, इसलिए पानी लगाना ज़रूरी है और अच्छे से चिपकाने। ये देखो मैंने पास samosa rolls तैयार कर लिए हैं। अब गैस पर रखेंगे कढ़ाई, कढ़ाई में डालेंगे हम रिफाइंड ऑयल। इसको हम अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। फिर एक एक करके हम समोसे डालते जाएंगे, मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। ये अच्छे से डालते जा रही हूँ मैं। एक बैच में जितने फ्राई हो जाएं उतना अच्छा है। मैंने तो एक बैच में छः या सात डाले हैं। अच्छे से फ्राई कर लेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है गाइस फ्राई होने में। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी क्रंची बने थे गाइस, मुझे तो मज़ा ही आ गया। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और फटाक से बन जाते हैं। अब हमने कॉर्नफ्लावर पाउडर इसलिए डाला था जिससे आलू की स्टफिंग फ्राई करते समय फैले ना, इसलिए हमने स्टार्टिंग में कॉर्नफ्लावर पाउडर ऐड किया था आलू के मसाले में। ये था कॉर्नफ्लावर डालने का राज। आलू की स्टफिंग बिल्कुल भी बाहर नहीं आएगी और अच्छे से फ्राई हो जाएगी, इसलिए हमने कॉर्नफ्लावर डाला था। बिल्कुल भी ऑयल गंदा नहीं होगा आपका, अच्छे से फ्राई हो जाएंगे समोसे। बच्चों के लंच बॉक्स में रख सकते हो आप, या फिर शाम को चाय के साथ खा सकते हो, सॉस या चटनी के साथ। काफ़ी मज़ा आता है गाइस बारिश के मौसम में और ठंडी वगैरह में बहुत कुछ ना कुछ खाने का मन करता है ना शाम को, तो आप ये ट्राई कर सकते हो potato roll samosa. ये देखो अच्छे से गोल्डन क्रिस्प हो चुके हैं, इनको हम निकाल लेते हैं। देखो ऑयल हमारा एकदम साफ़ है, बिल्कुल भी गंदा नहीं हुआ है। अब हम दूसरा बैच भी इसी तरह सेक लेंगे।
पहले बैच को मैंने एक प्लेट में निकाल लिया था। अच्छे से अल्टा पलटी कर देंगे, ऐसे अलट पलट के अच्छे से सेक लेंगे जिससे अच्छे से सिक जाए चारों तरफ से। चलो ये वाला बैच पहले वाले बैच की तरह ही सेक लेंगे। चलो अब प्लेटिंग कर लेते हैं हम। इसको हम सॉस और चटनी के साथ सर्व करेंगे, हरी चटनी यानी कि धनिया की चटनी के साथ। ये देखिए हमारे potato roll samosa बनके तैयार हो चुके हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे मेरे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलो अब मैं आपको टेस्ट करके दिखा देती हूँ उनको, कितने सुंदर लग रहे हैं ना गाइस, खाने में भी बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस थे। इसको हम सॉस और चटनी के साथ सर्व करेंगे। देखो एकदम से कितनी क्रंची है ना, वाह। सॉस और चटनी के साथ सर्व करेंगे। ये देखिए काफ़ी डिलीशियस बने थे guys. Thank you, thank you for watching, bye bye.